नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। मथुरा में आरएसएस की बैठक हुई। संघ ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के बटेंगे तो कटेंगे वाले बयान का समर्थन किया। साथ ही साथ संघ प्रमुख मोहन भागवत ने संदेश दिया कि सामाजिक समरसता सर्वोपरि है, संघ को इसी पर फोकस करना है। तो वहीं दूसरी तरफ मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के अध्यक्ष मौलाना खालिद सैफुल्लाह ने वक्फ बिल को लेकर बड़ा बयान दिया और कहा कि इस बिल को हर हालत में रोकेंगे, यह हमारे लिए जिंदगी मौत का मसला है। मौलाना ने आगे कहा कि अगर जरूरत पड़ेगी तो इस देश का मुसलमान जेलों को इस कदर भर देगा कि हुकूमत को मुलाजिमों को रखने के लिए जगह नहीं मिलेगी। तो आज आरएसएस की बैठक और मौलाना के बड़े बयान पर चर्चा करेंगे और चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं कैपिटल टीवी के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
एक तरफ आरएसएस की बैठक और एक तरफ मौलाना का बयान, तो क्या कुछ यूपी में होने वाला है?
देखिए, जिस तरीके से मौलाना ने बोला है कि ये वक्फ बोर्ड संशोधन बिल को किसी तरह से रोकना है, रोकने के क्या तरीके हो सकते हैं? दो ही तरीके हैं रोकने के लिए। एक तो अगर ये बिल पारित नहीं करवाना है तो लोकसभा में या राज्यसभा में किसी जगह पर इसे रोकना पड़ेगा और उसके लिए सदस्यों की संख्या चाहिए। अब ये मौलाना जो पर्सनल लॉ बोर्ड का है, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का, ये इसके पास सांसदों की संख्या कितनी है? ये पिछले दिनों ओवैसी के पास गया था मीटिंग करने के लिए हैदराबाद, और वहां से मीटिंग करके क्या आया कि कैसे संसद में रोकेंगे इसकी मीटिंग नहीं हुई, बल्कि सड़क पर कैसे रोकेंगे इसकी मीटिंग हुई है। अब इन लोगों के पास पूरे पूरे विपक्ष को अगर ले लिया जाए जो सो कॉल्ड सेकुलरिज्म के नाम पर इन लोगों के साथ खड़ा होता है या मुस्लिम समर्थक, मुस्लिम परस्त राजनीति करता है, इन सबको मिला भी दिया जाए तभी भी संसद में इनकी औकात नहीं है। पहले राज्यसभा में इन लोगों को लगता था थोड़ा बहुमत है तो अभी इसे रोक सकते हैं, लेकिन अब राज्यसभा में भी एनडीए 121 सीटों से ज्यादा पर अपना सांसद बना चुकी है और धीरे-धीरे एनडीए का कुनबा बढ़ रहा है। अभी उड़ीसा में दो तीन और सांसद जो बीजू जनता दल के हैं वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने वाले हैं। दो राज्यसभा सांसद पहले ही शामिल हो चुका है। उसी तरीके से जगन मोहन रेड्डी की दो सांसद एक बार भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन के वाली टीडीपी के साथ आई और उसके बाद तीन सांसद और लिस्ट में शामिल है जो कि जल्द से जगन मोहन रेड्डी की पार्टी छोड़ने वाले हैं। अभी राज्यसभा का उपचुनाव भी होना है कुछ जगहों पर, तो ऐसे ही एनडीए 135 पार कर जाएगी और इसीलिए यह माना जा रहा है कि कुछ टाइम लेने के लिए ही जेपीसी में वक्फ बोर्ड संशोधन बिल को भेजा गया था। अब ये मौलाना चाह रहा है कि संसद में तो रोक नहीं पाएंगे, लोकसभा में एनडीए का बहुमत और राज्यसभा में भी अब एनडीए का बहुमत, तो ये 10-20 जो मुस्लिम सांसद हैं उन लोगों के आधार पर न रोक पाएंगे। और अभी जो इंडी अलायंस में कुछ पार्टियां हैं वो वक्फ बोर्ड संशोधन बिल पर इनके साथ आ ही नहीं सकती। जैसे उद्धव ठाकरे की पार्टी है, उद्धव ठाकरे की शिवसेना कभी भी वक्फ बोर्ड संशोधन विधेयक पे इसके अगेंस्ट में वोट नहीं कर सकती, भले ही वो संसद में वॉकआउट कर जाए। जैसे पिछले दिनों जब ये बिल पेश हुआ था तो वो वॉकआउट कर गई थी, उसके 9 सांसद कभी भी वक्फ बोर्ड संशोधन बिल के विरोध में नहीं जा सकता, उसके समर्थन में जा सकता है। इसी तरीके कुछ और से पार्टियां हैं जो कि इंडी अलायंस में है, लेकिन इस बिल पर इंडी अलायंस के साथ नहीं रहेगी। तो अब इन मुसलमानों की समस्या क्या हो गई कि संसद में इसे रोक नहीं सकते, भले ही जेपीसी में 31 मेंबर है और 31 मेंबर में से ये 8 मुस्लिम मेंबर है। क्यों? क्योंकि 4 जो लोकसभा और राज्यसभा से, 3 लोकसभा से, 1 राज्यसभा से जो कांग्रेस को मिला, उस 4 में से 3 मुसलमान है। सपा का 2 मिला, 2 में से 1 मुसलमान है। उसके बाद टीएमसी को 2 सांसद मिला है, 2 में एक कल्याण बनर्जी लोकसभा से, दूसरा राज्यसभा से जो भेजा गया वो मुसलमान है। यानी कि 31 में से 8 मुस्लिम सांसद है। और ये लोग सोच रहे हैं कि जेपीसी में ओवैसी जैसे लोग और सारे मुस्लिम सांसद एक साथ मिलकर किसी तरीके से इसमें वैसे संशोधन करवा लें जैसे कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड में एकाधिकार होता है, उसी तरीके से वक्फ बोर्ड में इन लोगों का एकाधिकार हो, कोई भी गैर मुस्लिम इसका मेंबर ना बन सके। लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। जेपीसी में भी एनडीए का बहुमत, संसद में भी एनडीए का बहुमत, मतलब कानूनी तरीके से ये लोग नहीं रोक पाएगा। तो अब इसकी समस्या क्या हो गई कि अब कानूनी तरीके से नहीं रोक पाएंगे, तो इसके लिए दूसरा तरीका है प्रेशर पॉलिटिक्स, जो अभी 70 सालों से करता रहा है। कांग्रेस को प्रेशराइज कर दिया जब सरकार रही तो, इसके बाद जब कांग्रेस के समर्थन वाली सरकार रही फिर भी प्रेशराइज किया, जब यूपीए की सरकार रही फिर भी प्रेशराइज किया। लेकिन ये भूल गया है कि अब ना कांग्रेस की और ना ही कांग्रेस के गठबंधन वाली सरकार है। अब सरकार केंद्र में भी बदल गई है, मोदी की सरकार है, वहां इन प्रेशर पॉलिटिक्स का कोई असर नहीं होता है। इन लोगों ने ये पॉलिटिक्स सीए के खिलाफ भी की थी, सैकड़ों दिन तक आंदोलन करता रहा, तिरपन चौवन लोगों की मौत हो गई, लेकिन फिर भी सरकार ने क्या किया, सीएए को लागू किया। अब All India Muslim Personal Law Board की सबसे बड़ी समस्या यही हो गई है कि जैसे ही बिना रोक टोक के वक्फ बोर्ड संशोधन बिल पास हुआ, वैसे ही उसके बाद सरकार यूसीसी लाने वाली है। और जैसे ही यूसीसी लाया गया वैसे ही पर्सनल लॉ न तो क्रिश्चियन का रहेगा, न मुस्लिम का रहेगा, न किसी और कम्युनिटी, जाति या धर्म का रहेगा। तो जब मुस्लिम पर्सनल लॉ ही नहीं रहेगा तो ये मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड कहां से रहेगा? जब पर्सनल लॉ ही खत्म तो सारे बोर्ड खत्म। इसलिए इन लोगों ने एक साजिश की है दंगा फैलाने की कि सड़कों पर उतरेंगे, लेकिन सड़कों पर उतरोगे कहां?
एक तरफ तुम सड़क पर उतरने की तैयारी कर रहे हो और दूसरी तरफ योगी और भागवत दोनों ऐलान कर रहे हैं। मथुरा में संघ की बैठक और संघ में वही चीजें कही गई कि देखो भाई किस तरीके से ये मुसलमान धीरे धीरे अपना आधार ही नहीं बढ़ा रहा, अपना वर्चस्व बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। ये अभी 10 सालों का अगर देखा जाए, 2011 में क्या हुआ, मुसलमानों का 1 से 11 तक के पॉपुलेशन ग्रोथ रेट, हिंदुओं का पॉपुलेशन ग्रोथ रेट केवल 16 परसेंट, मुसलमानों का पॉपुलेशन ग्रोथ रेट 24.5 परसेंट, यानी कि लगभग डेढ़ गुना ज्यादा हिंदुओं से इसका ग्रोथ रेट हो रहा है, यानी कि हिंदुओं से डेढ़ गुना ज्यादा ये बच्चे पैदा कर रहे हैं। तो इसके बढ़ रहे हैं, जनसंख्या बढ़ रहे हैं, अभी 20 करोड़ से ज्यादा मुसलमान हो गए। और ये कंसंट्रेटेड है कुछ राज्यों में, जैसे बिहार में, उत्तर प्रदेश में और बंगाल में। इन तीनों राज्यों को जोड़ ले, केवल उत्तर प्रदेश में ही 4 करोड़ मुसलमान हो गया, 3.8 करोड़ से ज्यादा है। और बिहार में भी जो 1.9 करोड़ माना जाता है, लेकिन 2 करोड़ से ज्यादा है। पश्चिम बंगाल में 2.5 करोड़ माना जाता है, लेकिन ये 3 करोड़ से ज्यादा है। ये 47 परसेंट से 50 परसेंट के बीच है। तो ऐसे में इन राज्यों में अगर दखलंदाजी नहीं करोगे, अगर इसको उस तरीके से संतुलित करने की कोशिश नहीं करोगे, तो फिर ये धीरे धीरे ऐसी स्थिति पैदा कर देगा कि हिंदुस्तान को फिर से बांटने की नौबत आ जाएगी। तो इसलिए ये हिंदुस्तान को बांटे उससे पहले खुद को बंटने से बचो। यानी कि जैसे योगी ने कहा कि बटोगे तो कटोगे, संघ ने कहा हिंदुओं की एकता जरूरी है। ये एक हूं, ये भ्रम फैला रहा है विपक्ष, जातियों में बांटने की कोशिश कर रहा है। ये 6000 जातियां हैं साउथ इंडिया से नॉर्थ इंडिया तक, अलग अलग राज्यों में अलग अलग जातियां, और वो जातियां जिसके बारे में कोई जानता भी नहीं है, कोई 0.001% होगा। अगर तुम ये आधिकारिक तौर पर ये अनाउंस करना शुरू कर दोगे इस जाति का उस जाति का, तो फिर उन जातियों में बटे हुए वो सबसे छोटे समाज तो और पूरी तरह से अलग थलग पड़ जाएंगे। तो इसलिए इकट्ठा हो, इकट्ठा नहीं हुए तो ये लोग फिर से हिंदुस्तान को बांटने की साजिश करेगा। और इसके लिए जरूरी क्या है, इसकी ताकत तोड़ने के लिए करना क्या पड़ेगा? अगर हिंदू इकट्ठा हो गए तो फिर तुम लड़ने के लिए तैयार होगे, जैसे मुसलमान लड़ता है, जैसे ये लोग हर मुद्दे पर सड़क पर उतर जाता है, जैसे ये लोग हर मुद्दे पर पत्थर लेकर उतर जाता है, जैसे ये लोग हर मुद्दे पर अपने लोगों के बीच एक सामंजस्य बना लेता है कि कौन से दुकानों से हिंदुओं को बहिष्कार करना है। तुम अगर कहीं बाहर जाओ तो किन दुकान से सामान खरीदना है, ये इनके जेहन में भरा जाता है। ये कभी भी हिंदुओं के दुकान से सामान नहीं लेता, इसने पहले ही एक आधार बना रखा है, क्या? हलाल।
ये जो हलाल सर्टिफाइड सामान हिंदू क्यों बेचेगा? हलाल सर्टिफाइड सामान ज्यादातर ये बेचता है। तो ये सर्टिफाइड जो हलाल सर्टिफाइड होता है उसका मतलब सिर्फ मीट से नहीं है, ये तो कपड़े तौलिया हर जगह होता है। ये सऊदी अरब में हलाल टूरिज्म चलता है, ये हर जगह पर हलाल तौलिए, साबुन, सोडा, सरफ, हर चीज, आटा, चावल, सब कुछ को हलाल सर्टिफाइड किया जाता है। मतलब वो प्रोडक्ट जिसके बनाने में कोई भी गैर मुस्लिम का इस्तेमाल नहीं किया गया उसको ये हलाल मानता है। तो इसने तो पहले ही हिंदुओं को पूरी तरह से बाइकाट कर दिया है इकोनॉमिकली। तो अब हम इकट्ठा होकर इसका इकोनॉमिक बाइकाट करें, इन लोगों से सामान खरीदना बंद करें, इन लोगों से सामंजस्य बनाना बंद करें, इसको आर्थिक आधार देना बंद करें। जब ये आर्थिक आधार इसकी टूटेगी तभी ये संभलेगा और तभी उसके बाद इन लोगों को लगना शुरू हो जाएगा कि नहीं, ये जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट 24% बढ़ा रहे हैं, ये धीरे-धीरे 14 करोड़ से 20 करोड़ बढ़ गए या 25 करोड़ 30 करोड़ बढ़ने वाले हैं। जो ये मौलाना जाके समाजवादी पार्टी का एक नेता कहता है हम इतना बढ़ रहे हैं कि धीरे-धीरे उत्तर प्रदेश पर हमारा कब्जा होगा और हम लोकतांत्रिक तरीके से अपना ज्यादा सांसद भेज सकते हैं, इसकी हेकड़ी तभी निकलेगी। इसीलिए अब ये जो योगी और संघ का प्लान चला है, उस प्लान का मतलब यही है कि आगे इकोनॉमिक बाइकाट होने वाला है, हिंदू इकट्ठे होंगे। इन मौलानाओं की यानी 20 करोड़ मुसलमान इस बात से खौफ में हैं कि एक बार हिंदुओं ने इकोनॉमिक बाइकाट कर दिया तो उसके बाद हमारे तो हुक्का पानी बंद हो जाएगा, हम खाने पीने के लाले पड़ जाएंगे, फिर बच्चा पैदा करने की बात तो छोड़ दो, अपनी जिंदगी बचाना मुश्किल हो जाएगा।
धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो आरएसएस की 9 घंटे तक चली बैठक में अहम मुद्दों पर गंभीरता से बात हुई। आरएसएस ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के बटेंगे तो कटेंगे वाले बयान का समर्थन किया और इस बैठक से कट्टरपंथियों को एक कड़ा संदेश दिया, जिससे मौलाना गैंग में हड़कंप मचा हुआ है। तो ऐसे में अब लग रहा है कि मौलाना का जेल भरो वाला बयान उसी पर भारी पड़ने वाला है। किस्सा यूपी का में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी उत्तर प्रदेश। नमस्कार।